Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है Manendra Singh Gola और आप जुड़े हुए हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। जैसा कि आपको पता है कि पिछले कई दिनों से मैं आपको ONPASSIVE ecosystem की सीरीज़ को लेकर के साथ साथ चल रहा हूँ। जो रात में मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर के आता हूँ, स्पेशली किसी भी प्रोडक्ट से संबंधित होगी या फिर हमारा जो इकोसिस्टम है जब तक ये कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक मैं आपको इकोसिस्टम की हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पर जानकारी देता रहूँगा, जिससे कि आपका इकोसिस्टम पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाए। आपको अगर यहाँ पर इकोसिस्टम में कोई भी पॉइंट अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आपको कुछ नहीं करना है, बस हमारे इस चैनल के अंदर जो मैंने प्लेलिस्ट को बना के रखा हुआ है ONPASSIVE ecosystem full information, आप उसके अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको इकोसिस्टम की पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाएगी। तो आज का जो पार्ट मैंने लिया है वो है my subscription and ticket status. जी हाँ, इसको मैंने सबसे लास्ट में क्यों लिया है, क्योंकि ये जो हमारा मेनू बार होता है मार्केट प्लेस, उसके बाद है हमारा my favourite, उसके बाद ये माई सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन था, लेकिन मैंने बीच में इसको छोड़ दिया था। क्यों छोड़ दिया था वो अब मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले चीज़ तो ये है कि माई सब्सक्रिप्शन का जो इस्तेमाल है वो किस लिए किया जाने वाला है। उससे पहले भी ये बात बहुत ज़रूरी है कि जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये यहाँ पर क्लिक नहीं होता है, इस पर कोई भी एक्टिविटी नहीं होती है आपके इकोसिस्टम के अंदर। क्योंकि अगर हम बात करें इस ऑप्शन की तो इस ऑप्शन को खुल जाना चाहिए और माई सब्सक्रिप्शन का मतलब यही होता है कि हमने अपने कौन-कौन से प्रोडक्ट सब्सक्राइब कर लिए हैं, हमने अपने कौन-कौन से ऐसे प्रोडक्ट हैं जो हमारे पेड हैं और हमने उनको सब्सक्राइब कर लिया है या फिर हमने अपना सब्सक्रिप्शन यहाँ पर ले लिया है। तो जितने भी हमने इन फ्यूचर हम जितने भी प्रोडक्ट हम यहाँ पर सब्सक्राइब करेंगे या हम जैसे भी जितने भी प्रोडक्ट सब्सक्रिप्शन लेंगे तो यहाँ पर हमारे सारे के सारे प्रोडक्ट शो किए जाएंगे इस फोल्डर के अंदर। तो इसका ये ऑप्शन का यूज़ होने वाला है। लेकिन अभी हम करंट सिनेरियो के अंदर देखें तो ये अभी हम सब लोगों को यूज़ कर, यूज़ करने के लिए नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि यहाँ पर क्लिक करते हैं तो कोई भी एक्टिविटी नहीं हो पा रही है। तो इसका सिंपल सा यूज़ है कि हम जितने भी प्रोडक्ट का सब्सक्रिप्शन लेंगे इन फ्यूचर वो सारे के सारे हमें यहाँ पर दिखाई देने वाले हैं। इसके बाद हम बात करते हैं टिकट स्टेटस की। टिकट स्टेटस यहाँ पर इसका ऑप्शन यूज़ क्या है और यहाँ पर ये क्यों दिया गया है। पहली चीज़ तो ये है कि यहाँ पर ये जो ऑप्शन दिया गया है इसका मतलब है कि अगर हमें अपने कंपनी से कोई भी सपोर्ट चाहिए तो आप यहाँ पर अपना टिकट लगा सकते हैं, अपना कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर कर सकते हैं कंपनी के लिए।
दूसरी बात यह है कि ये जो कंपनी ने इकोसिस्टम के अंदर टिकट स्टेटस दिया है ये सभी के लिए है, चाहे वो FOUNDING MEMBERS हों चाहे वो कस्टमर हों। लेकिन अगर हम देखें तो जो FOUNDING MEMBERS हैं उनके पास टिकट लगाने के लिए बैक ऑफिस के अंदर भी ऑप्शन मौजूद है, वो अपना बैक ऑफिस से जाकर के भी अपना टिकट लगा सकते हैं। लेकिन अगर अभी इस समय करंट सिनेरियो के अंदर अगर किसी भी कस्टमर को कोई भी दिक्कत आ जाती है तो यहाँ पे जो टिकट स्टेटस है ये काम नहीं कर रहा है। लेकिन अगर हम इन फ्यूचर देखें तो यहाँ पर अगर कस्टमर को कोई भी दिक्कत आती है, उसका सब्सक्रिप्शन बाय ठीक से नहीं हो पा रहा है, या उसके इकोसिस्टम में कोई प्रॉब्लम आ रही है, या उसका बैलेंस कट गया है, और उसका प्रोडक्ट जो है सही तरीके से बाय नहीं हो पाया है, तो हमारे जितने भी कस्टमर होंगे वो इस टिकट स्टेटस का इस्तेमाल करेंगे। जी हाँ, इस टिकट स्टेटस का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि उनके पास बैक ऑफिस में जाने का कोई भी ऑप्शन नहीं होगा। वो सिर्फ और सिर्फ FOUNDING MEMBER के पास ही है, जो हमारे पास है बैक ऑफिस में, जो हमारा एक सपोर्ट सिस्टम है। तो यहाँ पे ये टिकट स्टेटस इसलिए काम आने वाला है। Total tickets, pending tickets and close tickets, यहाँ पे जितने भी हम टिकट लगाएंगे, कितने पेंडिंग रह गए हैं, कितने हमारे सॉल्व हो चुके हैं, वो सब कुछ यहाँ पे दिखाई देगा। अगर हम इस पे क्लिक करते हैं अभी रिसेंटली, तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन यहाँ पर काम नहीं कर रहा है और यहाँ पे अभी कोई भी टाइप करने का ऑप्शन भी मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि अगर हमें टिकट लगाना हो इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके तो हम टिकट किस तरीके से लगाएं। बस इसके लिए हमें थोड़ा सा इंतज़ार ज़रूर करना पड़ेगा। इन फ्यूचर जब हमारे पास जो बहुत सारे जो कस्टमर आने वाले हैं, जब ये हमारे इकोसिस्टम में आना शुरू हो जाएंगे तो बहुत सारे लोग जो अपने इस इकोसिस्टम के माध्यम से बिजनेस कर रहे होंगे, अपने इकोसिस्टम को, अ, मॉनिटर कर रहे होंगे, तो यहाँ पर उनका ये ऑप्शन एक्टिवेट ज़रूर हो जाएगा। सो आई होप आपको माई सब्सक्रिप्शन के बारे में एंड टिकट स्टेटस के बारे में आपको पूरी तरीके से इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको पार्ट वाइज क्यों दे रहा हूँ, इसका एक सबसे बड़ा रीज़न क्या है? इसका एक सबसे बड़ा रीज़न ये है क्योंकि हमें आने वाले टाइम के अंदर जो हमारे कस्टमर आने वाले हैं उनको ए टू जेड अगर आपको किसी भी ऑप्शन के अंदर कुछ भी अगर आपको समझाने की ज़रूरत पड़े तो आपको भटकना नहीं पड़ेगा। आपको एक एक चीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होगी, आपको नॉलेज होगी, जिससे कि आप किसी भी कस्टमर की आसानी से हेल्प यहाँ पर कर पाएंगे, उनके सारे प्रॉब्लम को, उनके सारे सवालों के जवाब भी दे पाएंगे। और सबसे मज़ेदार बात तो ये रहेगी कि कोई भी अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक नया कस्टमर आता है तो उसको आप इकोसिस्टम के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे पाएंगे। समय-समय पे अगर जो कुछ भी हमारे इसमें ऑप्शंस बढ़ते रहेंगे तो उसकी भी जानकारी आपको इसी पार्ट वाइज सीरीज़ के अंदर आपको मिलती रहेगी। अगर आपको ये सारी वीडियोस अगर आपको एक साथ देखनी है तो हमारे वीडियो, हमारे चैनल के अंदर जो प्लेलिस्ट बनी हुई है आपको उसके अंदर जाना पड़ेगा। ONPASSIVE ecosystem full information आपको part wise A to Z जितनी भी वीडियोस मैंने बनाई है वो सीरीज़ में आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई अपडेट के साथ। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it.